नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tc fashion में। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं हाफ आस्तीन shirt ki cutting. तो इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे ताकि आप परफेक्ट तरीके से सीख जाएं हाफ आस्तीन की कटिंग किस तरीके से शर्ट की करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर अब हम इसको सबसे पहले फोल्ड करेंगे। तो आपको कपड़ा जो है वो इस तरीके से आपको फोल्ड कर लेना है। ये फोल्ड हो गया। अब ऊपर जो है आपको, अगर आप दो इंच ऊपर फोल्ड करें आस्तीन तो आप जो है ढाई इंच रखें, अगर आप डेढ़ इंच फोल्ड करें तो आप दो इंच रखें। तो हम यहाँ पर डेढ़ इंच फोल्ड करेंगे तो हम दो इंच रख देंगे दबाव जो है। तो इस तरीके से आपको सीधा निशान लगा लेना है। उसके बाद जितनी भी शर्ट की लंबाई हो, मान लीजिए आपकी लंबाई है यहाँ पर छः इंच, तो आपको अगर पक्की लब अगर बना रहे हैं, मतलब इंटरलॉक नहीं करेंगे, पक्की लब रखेंगे तो आप एक इंच दबाव रखें। और अगर आप इंटरलॉक वाली रख रहे हैं सिर्फ कच्ची, तो आप आधा इंच दबाव रखें। तो यहाँ पर हम पक्की वाली बता रहे हैं, तो छः इंच जो है आस्तीन की लंबाई है मान लीजिए, अगर आपके सात हो तो आप आठ रखें, ये छः है तो हम सात रखेंगे, तो एक इंच का दबाव। और कच्ची अगर इंटरलॉक वाली बनाए तो आप आधा इंच का दबाव रखें, समझ गए ना। अब देखिए, अब यहाँ से जो है लगभग पौने तीन इंच यहाँ से इतना। अब इस मान लीजिए चौंतीस सीना है तो और सत्रह तीरा है, तो चौंतीस सीने के चौथाई कितने हुए साढ़े आठ, और सत्रह के मतलब आधे कितने हुए साढ़े आठ, तो आपको साढ़े आठ रख देना है इस तरीके से यहाँ पे। तो जैसा कि ये अब मान लीजिए आपका छत्तीस सीना है और साढ़े सत्रह है या अठारह है, तो आपका वही नौ इंच आएगा, तो आपको नौ इंच रख देना है। तो इसी तरीके से आपको रखना होता है। तो अब यहाँ से आपको ऐसा करके गुलाई करना है, ये गुलाई हो गई। अब ये तो हो गया आपका दबाव। बाकी जो है इधर साइड में जितनी भी मोहरी हो, मान लीजिए चौदह मोहरी है, बाकी आपका मार्जिन हो गया जी। मार्जिन आप लगभग डेढ़ इंच छोड़ दें। तो इस तरीके से हम निशान हमने लगा लिया। और चाहें तो आप और भी क्रॉस कर लें इस तरीके से। एक इंच का दबाव रखें, चाहे डेढ़ इंच ज़्यादा हो जाए तो आप एक इंच भी कर सकते हैं। तो इतना मान लीजिए हाँ एक इंच आपको कर देना है बस। उसके बाद जो है आपको काट देना है।
अब ये ये आप क्यों मतलब जा इस तरीके से क्रॉस करते हैं, तो देखिए ऐसे करके आपको नहीं काटना है। अब ये क्रॉस इसलिए करते हैं जब हम फोल्ड करेंगे तो ये बिल्कुल फिट आएगा ऐसे करके, क्योंकि ये चीज़ क्रॉस में होती है तो ये चीज़ भी क्रॉस में करना पड़ती है, क्योंकि ये फोल्ड होता है, इसलिए हम इसको ऊपर के लिए क्रॉस करते हैं। अब उसके बाद जो है यहाँ पर आपको कुटका लगाना है, एक जो है यहाँ पर कुटका लगाना है, उसके बाद फिर आपको खोल देना है। ये खोलने के बाद अब देखिए अब आपको इस तरीके से गुलाई करना होगी, ये बीचों बीच में ज़्यादा गुलाई करना पड़ती है। अब यहाँ से यहाँ पर इस तरीके से लाना है, तो, तो यहाँ पर आपको ताल जो है वो सवा इंच का लगभग काट देना है। छोटी शर्ट है तो आप एक इंच काटें, तो इसी तरीके से आपको काटना होता है। बाकी आप सवा इंच सब में रख सकते हैं। तो ये इस तरीके से कट गया, तो ये हमारी बाजू बिल्कुल कंप्लीट हो गई। तो इस तरीके से आप इसको काट लें। अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए इस तरीके से कुछ ये आई है, मतलब ये, तो देखिए इस तरीके से ये कुछ आई है। तो इस तरीके से आपको ये कंप्लीट करके काट लेना है। तो बाजू आपको समझ में आ गई होगी हाफ वाली किस तरीके से काटते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।